बस्तर जिले में 144.6 मिलीमीटर बारिश हुई दर्ज। इंद्रावती का जलस्तर पहुंचा आठ दशमलव सात सौ मीटर पर। 24 घंटों में जगदलपुर में एक सौ उनचास मिलीमीटर बरसे बादल। सुकमा में बोदागुड़ा नाला डूबा, रास्ता हुआ बंद। राष्ट्रीय राजमार्ग 30 पर ढाई फीट ऊपर से बह रहा पानी तो बंद कर दी गई आवाजाही। बीते दो दिनों से लगातार हो रही बारिश के बाद अब शहर के हालात बिगड़ते चले जा रहे हैं। बस्तर जिले में गुरुवार को एक मिलीमीटर बारिश हुई है, जिसमें अकेले जगदलपुर ब्लॉक में एक सौ उनचास मिलीमीटर बारिश और दरभा ब्लॉक में सबसे ज्यादा 207.8 मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई है। शहर में निचली बस्तियों में अब पानी भरने लगा है। रात 9 बजे एन एच थर्टी पर आवाजाही बंद कर दी गई है। परचनपाल के पास रायकेरा नाला भरने से रायपुर जाने का रास्ता बंद हो गया है। इंद्रावती नदी का जलस्तर आठ दशमलव सात सौ मीटर पर पहुंच गया है, जबकि खतरे के निशान आठ दशमलव तीन सौ मीटर है। हर घंटे आठ से दस सेंटीमीटर पानी बढ़ रहा है। इंद्रावती नदी के पुराने पुल के ऊपर से पानी का बहाव होने से यहां से आवाजाही बंद कर दी गई है। इधर शहर के निचले इलाकों में एहतियात के तौर पर उन्हें सुरक्षित जगहों पर जाने को कहा जा रहा है। मौसम वैज्ञानिक एचपी चंद्रा बताते हैं कि शुक्रवार को अधिकांश जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश और एक दो जगहों पर भारी बारिश की संभावना है। कोंडागांव जिले में साल भर पहले बने 100 किलोमीटर लंबे लिंगोपथ की गुणवत्ता की पोल इस बारिश ने खोल दी है। मालूम हो कि सड़क का उद्घाटन करते हुए अफसर और जनप्रतिनिधियों ने बाइक से सफर किया था। भाटपाल से मर्दापाल के बीच आदनार में बनी सड़क और पुलिया टूट गई है। पीएमजीएसवाई के ईई अरुण शर्मा ने बताया कि बारिश के चलते सड़क बह गई, लेकिन सड़क अभी भी पाँच साल के मेंटेनेंस पीरियड में है। Bureau report, J news, Raipur.